गुड मॉर्निंग, कैसे हो भाई सारे? आज अपन बात करें तो जो अपने जो नंबर सिस्टम में संख्याओं में अपने चल रही थी, परिमेय संख्याओं में जो आपके बार वाली यानी आवर्ती दशमलव के अंदर थे, उनको हमने पिछली क्लास में देखे। आवर्ती दशमलव में एक खास चीज जो पीछे आपसे पूछी भी जा चुकी है और खास है भी क्योंकि वो बहुत पहले पूछी गई थी, पिछली बार तीन पेपर हुए, तीनों में वो नहीं पूछी गई, तो इस बार चांसेस ज्यादा होते हैं। और रीजन एक ये भी रह जाता है क्योंकि आपके सिलेबस में ज्यादातर जिक्र ही उस चीज का है, भाई दशमलव का जिक्र है। और यहां हम बात करेंगे कि आवर्ती दशमलव के जो जोड़ हैं जो आपसे पूछे जाते हैं उनके बारे में। तो छोटी सी चीज है, तो आज अपन देखते हैं पहले आवर्ती दशमलव के जोड़। जैसे एक सिंपल सा एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे मैं लिखूं एक पॉइंट तीन का बार प्लस दो पॉइंट सात का बार प्लस तीन पॉइंट पांच का बार, ठीक है। ये आपको एक जोड़ दिया गया है, सिंपली हम बात करें। अब इस जोड़ को हम दो तीन प्रकार से हल कर सकते हैं। दो तीन प्रकार से कैसे? एक तो आपके दिमाग में आएगा कि सर इसको पहले बिन में बदल लेते हैं, बिन में फिर जोड़ते हैं, फिर वापस बार में बदलते हैं, ठीक है। तो एक तो जो चलो वो देख लेते हैं, फिर हम सीधा देखेंगे कि जैसे ही अगर अपना इसको डायरेक्ट करते हैं तो किस प्रकार से कर लेते हैं और हमें ज्यादा दिक्कत भी ना आती। तो चलो देखें पहले तो एक तरीके से कि अगर हम इसको बिन में बदलें तो बिन में हमने क्या कहा था, पूरी संख्या माइनस बिना बार के, बिना बार क्या है एक अपॉन दशमलव के बाद कितने अंक हैं एक, एक वही बार वाला तो बट्टे में क्या जाएगा नौ प्लस अब क्या सत्ताईस माइनस दो बटा नौ प्लस पैंतीस माइनस तीन बटा नौ, ये आ गया। चलो ठीक है, अब घटाते हैं, बारह बटे नौ, सत्ताईस में से दो गए पच्चीस बटा नौ, पैंतीस में से तीन गए तो ये आ गया बत्तीस बटा नौ। तो ये तो हमने जैसे बिन में बदला है, पहले पहला काम बिन में बदल लिया, अब जोड़ते हैं। देखो अब एक बात तो सबके आधार में नौ है तो ऊपर भी डायरेक्ट जोड़ सकते हैं, जोड़ा दो पांच दो सात, सात और दो नौ। अब देखो तीन और दो पांच, पांच और एक छह बटा नौ, नौ का भाग दिया, नौ से सात बार गया तिरसठ, कितना बच गया छह, छह बटा नौ। अब आपको पता है कि छह बटा नौ क्या होता है, पॉइंट छह का बार, तो वैसे भाग दोगे अलग से तो पॉइंट छह से चलता जाएगा, ये आ गया। अब ये तो हमने वो तरीका लगाया है जो आप कहो कि एक प्रकार से बेसिक हो गया, पहले बिन में बदला, बिन को फिर भाग जोड़ा, फिर भाग दिया, भाग देने के बाद बार लिखा। तो ऐसा तो कभी एग्जाम में करेंगे नहीं, क्योंकि जैसे थोड़ी सी भी संख्या छोटी या बड़ी हो गई तो दिक्कत हो जाएगी। तो ऐसे में हम एक सीधा तरीका जो अप्लाई करते हैं वो ये रहेगा कि जैसे एक पॉइंट तीन का बार, प्लस दो पॉइंट सात का बार प्लस तीन पॉइंट पांच का बार, ये है। अब एक छोटी सी बात बताओ मुझे कि जैसे 120 लिखा है तो 120 को आप 100 प्लस 20 लिख सकते हो, तो आप कहोगे हाँ लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते, 120 है 100 प्लस 20 लिख सकते हैं। वैसे ही 1.3 का बार है तो क्या लिख सकते हैं, एक प्लस पॉइंट तीन का बार लिख सकते हैं तोड़ के आराम से। तो यहां हम इसको तोड़ के लिख लेते हैं, तो हमने कहा एक प्लस पॉइंट तीन का बार, ऐसे इसको मैं लिखूं दो प्लस पॉइंट सात का बार, तो इसको लिखूं प्लस तीन प्लस पॉइंट पांच का बार लिख दिया। चलो ठीक है। अब बात तो पूरी पूरी संख्या एक दो और तीन, तीन दो पांच और एक छह है, तो छह को तो लिख दिया, ये लो छह प्लस ये क्या है, तो आपने कहा तीन बटा नौ प्लस ये क्या है, ये सात बटा नौ प्लस ये पॉइंट पांच पांच बटा नौ, ये लो भाई। अब एक बात बताओ, छह प्लस इन तीनों के बटे में नौ है तो ये सीधा जुड़ जाएगा सात और तीन दस और पांच पंद्रह, पंद्रह बटे नौ, छह प्लस पंद्रह में नौ का भाग दिया, अगर पंद्रह में नौ का भाग देते हो तो एक बार पूरा पूरा जाए, क्या बचेगा छह बटा नौ। अब एक बात बताओ, छह ये रहा पूरा पूरा, एक ये रहा तो कितना हो गया सात, सात तो पूरा पूरा, छह बटा नौ यानी पॉइंट छह का बार, ये लो भाई। अब देख लो आपके सामने है दोनों में, दोनों में आप देखोगे यहाँ इतना करना पड़ता उसमें वो नहीं करना पड़ता। अब अगर ये समझ में आ जाता है ना तो हमें ये लाइन भी नहीं लिखनी पड़ती, ये लिखते हैं और कई तो सीधा सीधा यही लिख देते हैं और ये लिख के ये और इससे आंसर, बस इतना सा काम। अब आप सोचोगे सर ऐसा कैसे कि बाकी ये कैसे लिख देते हैं डायरेक्ट, तो उसके भी हम बात करें तो आप सीधा सीधा जैसे हमें जोड़ जो आते हैं सिंपल ही जोड़ आता है, जोड़ आएगा तो ज्यादा घुमा फिरा के नहीं देता इसमें, पहली चीज। अगर फिर भी आपको जोड़ दिया है तो आप क्या करोगे, देखो यहां पे पूरी पूरी संख्या वो पहले ही जोड़ लो। जैसे क्या है पूरा पूरा एक दो और तीन, तीन दो पांच और एक छह, पूरा पूरा है तो छह आपने पहले लिख दिया कि छह। अब यहां से पूरा पूरा निकाल लिया, उसके बाद क्या होता है पॉइंट तीन का बार, पॉइंट तीन का बार क्या होता है तीन बटा नौ, यहां पॉइंट सात का बार यानी सात बटा नौ, यहां पॉइंट पांच का बार यानी पांच बटा नौ। तो आपने कहा वैसे तो इसको लिखा है भी तो यहां पर ने वैसे लिखने की जरूरत नहीं थी क्योंकि सबके बट्टे में नौ है, तो हम सीधा भी तो जोड़ दो सात तीन और सात दस और पांच पंद्रह, पंद्रह बटे नौ, वरना आप ये तो लिख सकते थे ये के बाद पंद्रह बटे नौ गया, चलो ठीक है। अब एक बात तो पंद्रह में नौ का भाग दिया तो एक बार पूरा पूरा गया, छह बच गया छह बटा नौ, तो छह और एक सात तो पूरा पूरा छह बटा नौ यानी पॉइंट छह का बार। ये तरीका आपके सामने हो जाता है। एक बार आप चाहो तो इसको देख सकते हो, अगर किसी को यहाँ पे खुद से नोट करना है तो पॉज करके नोट कर सकता है, अगर नोट नहीं करना तो आप तुरंत अगले प्रश्न पे आते हैं क्योंकि ये आपको PDF as it is available हो जाएगी। एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे ये है अब एक बात बताओ, अगर इसको पहले भिन्न में बदलते तो एक सौ अड़तीस माइनस तेरह बटा नौ, फिर लंबा चौड़ा कैलकुलेशन हो जाती। ऐसे में हमने जो कहा वो बल करते हैं। क्या कहा था कि पूरा पूरा एक साथ पहले जोड़ लो, जो पूर्ण पूर्ण संख्या है। तो यहां आपने कहा तेरह बारह, तेरह और बारह पच्चीस, पच्चीस और सात बत्तीस, तो आपने कहा बत्तीस तो ये लो भाई, प्लस यहां क्या बच गया पॉइंट आठ का बार यानी आठ बटा नौ, यहां क्या बच गया पॉइंट पांच का बार यानी पांच बटा नौ, यहां क्या बच गया पॉइंट तीन का बार यानी तीन बटा नौ, ये लो भाई, हो गया काम। अब यहां पे बत्तीस प्लस यहां सबके बट्टे में नौ तो तीनों जुड़ जाएंगे, आठ और पांच तेरह, तेरह और तीन तो सोलह, तो बत्तीस प्लस सोलह में नौ का भाग दिया, नौ एकम नौ, क्या बच गया सात बटा नौ, तो बत्तीस और एक तैतीस पॉइंट सात का बार, ये लो भाई। इससे बढ़िया और इससे आसान तरीका इस प्रश्न का फालतू ही नहीं होगा, कहीं माथापोड़ी करने की भी जरूरत नहीं है। आप आसानी से इस प्रश्न को हल कर सकते हो बिना किसी झिझक के, बिना किसी टेंशन के। और ऐसा प्रश्न भी आता है एग्जाम में ज्यादातर। अब देखते हैं अगला प्रश्न विथ ऑप्शन देखते हैं। अब देखो जैसे ये है, अब देखो ऑप्शन भी दिए होते हैं साथ के साथ, ठीक है ना। ऑप्शन में भी आप सोचोगे सर बार में बदले क्यों, ऑप्शन में, ऑप्शन में हमेशा बार ही मिलता है साथ में। जैसे ये है तो आप यहाँ पे एक बार हल करके देख सकते हो। अब देखो मैं बताता हूं अभी तो चलो, कह रहा है जीरो पॉइंट दो का बार प्लस जीरो पॉइंट पांच का बार प्लस जीरो पॉइंट छह का बार प्लस जीरो पॉइंट आठ का बार, ठीक है, बराबर क्या होगा। अब एक बात देखो यहाँ पे, यहाँ पूर्ण संख्या जीरो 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 है तो जोड़ने की जरूरत ही कहाँ है, जीरो जीरो जोड़ने में जीरो ही रहेगा। चलो ठीक है, ये क्या है दो बटा नौ प्लस पांच बटा नौ प्लस छह बटा नौ प्लस आठ बटा नौ, ठीक है। अब देखो आठ और चौदह, चौदह और पांच, चौदह और पांच उन्नीस, उन्नीस और दो इक्कीस, इक्कीस बटा नौ, भाग दिया नौ दूनी अठारह, कितना बच गया तीन, तो तीन बटा नौ। अब तीन बटा नौ का कुछ भी सीधा ही लिख दो ना, पॉइंट तीन का बार, तीन बटा नौ क्या होता है, तीन का बार होता है ना, तो पॉइंट तीन का बार, तो दो पॉइंट तीन का बार, ये रहा आपका सी। बस जहां तक मेरा मानना है ये बात आपके समझ में आ गई होगी। एक और एग्जांपल देखते हैं, चलो देखो ये तो ऑप्शन ही वो देखते हैं, ये रहा।
आपको दिया गया 0.6 का बार, 0.7 का बार, 0.8 का बार, ठीक है। अब आप इसको हल कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या है, छह बटा नौ प्लस सात बटा नौ प्लस आठ बटे नौ, सबके बट्टे में नौ है तो सीधा ही जोड़ दो। छह और सात तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस बटा नौ, नौ दूनी अठारह, तीन बच गया, तो ये आ गया दो पॉइंट तीन का बार। ये लो भाई। अगला एक और देखो भाई, जिसमें आगे भी संख्या हो। अब ये रहा आपके पास जिसमें आगे भी संख्या और डबल डबल पे बार है। किस पे बार है? डबल डबल, दो दो अंकों पे बार है। आपके सामने एक क्वेश्चन और है जिसे आप कर सकते हो जोड़कर, ठीक है। तो हम देखें यहाँ पे तरीका चेंज नहीं करोगे, तरीका वो का वही रखोगे, क्योंकि तरीका चेंज किया फिर क्वेश्चन गलत करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। एक तरीका, एक ही तरीका अपनाओ और फिर चाहे कितने ही प्रश्न हो, कैसा ही प्रश्न हो, आप हल कर सकते हो। जैसे यहां हम बात करेंगे, यहां तो <clears throat> देखो इसमें तो दो ऑप्शन सेम टाइप हो गए हैं, लेकिन उसकी बात आप बाद में करेंगे, क्योंकि यहां जो ऑप्शन होता है वो इस प्रकार से देगा छह जीरो पे बार, ऐसे ऑप्शन देगा आपको। यहाँ पे हम बात करेंगे कि जब ऑप्शन अगर आपको जैसे देता है, ये लो, तो ऑप्शन देगा कि 6.60 और 60 बार, इस प्रकार के ऑप्शन यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। लेकिन अभी हम बात करें कि जो चीज अपने पास जोड़ है उसकी, कि भाई आ क्या रहेगा, ऑप्शन तो बाद की बात है, ठीक है, आंसर आ जाएगा तो ऑप्शन भी देख लेंगे, ठीक। अब बात करें, देखो जैसे यहाँ पे दिया कि 2.47 और चार सात बार प्लस तीन पॉइंट पांच तीन और पांच तीन पे बार प्लस जीरो पॉइंट जीरो पांच और जीरो पांच पे बार। चलो ठीक है, हमने क्या कहा था कि जो पूरी पूरी पूर्ण संख्या है उनको पहले जोड़ दो, तो पहले जोड़े दो और तीन पांच, पांच और जीरो तो पांच ही रहेगा ना, चलो ठीक है पांच प्लस ये क्या पॉइंट चार सात का बार, तो ये क्या हो गया सैंतालीस बटा निन्यानवे प्लस ये क्या पॉइंट पांच तीन का बार, तो ये क्या हो जाएगा तिरपन बटा निन्यानवे प्लस ये क्या है पॉइंट जीरो पांच का बार। अब जीरो पांच दो अंकों पे बार है, दो अंकों बार तो जिनसे डबल नाइन ही आएगा, तो पांच बटा निन्यानवे या जीरो पांच बटा निन्यानवे लिखो, एक ही बात है, उससे फर्क नहीं पड़ेगा। अब एक बात बताओ, चलो पांच तो आपने कहा पूरा पूरा प्लस इसके बट्टे में निन्यानवे, इसके बट्टे में निन्यानवे, इसके बट्टे में निन्यानवे, तो ऊपर डायरेक्ट ही जोड़ दो ना, क्यों एक बार लघुत्तम लिखेंगे फिर जोड़ेंगे, तो यहाँ पे डायरेक्ट जोड़ दो। अगर नौ और निन्यानवे अलग अलग होते तो लघुत्तम ले लेते, निन्यानवे फिर जोड़ देते, दिक्कत नहीं आती। यहां हमने कहा कि जब सबका आधार निन्यानवे तो सीधा जोड़ दो, सैंतालीस और तिरपन, सौ, सौ और पांच एक सौ पांच, बटा निन्यानवे, पांच प्लस, अब एक बार पूरा पूरा भाग गया, ए निन्यानवे का भाग दिया तो एक बार पूरा पूरा भाग गया, क्या बच गया छह बटे निन्यानवे। तो देखो पांच और एक छह तो पूरा पूरा पॉइंट छह बटे निन्यानवे, छह बटे निन्यानवे। अब एक बात बताओ, छह दो अंकों में व्यक्त करना है क्योंकि निन्यानवे है तो दो अंकों में बाहर आएगा। अब छह को दो अंकों में जीरो छह लिखेंगे, ना कि छह जीरो लिखेंगे। यही गलती होती है कि ऑप्शन में इसी प्रकार मिलता है, ठीक है। ये तो पहले टाइप सेम हो गया था, अब बात करेंगे इस प्रकार से, या तो जीरो छह बार या छह जीरो पे बार, या आपको सिंपल जीरो छह लिख सकता है, या इसके अलावा एक होता है कि छह पे बार। तो आपको ध्यान रखना है कि यहां पर छह को दो अंकों में व्यक्त करना है। दो अंकों में तो आप क्या लिखोगे, जीरो छह, तो जीरो छह और जीरो छह पे क्या है बार, ये लो, ये इसका एक्चुअल आंसर होगा। देखो फिर से मैं इस प्रश्न को बता रहा हूं, आप यहां तक कोई दिक्कत नहीं आएगी। ए पांच प्लस एक सही छह बटा निन्यानवे, तो पांच और एक छह तो पूरा पूरा है, कोई दिक्कत नहीं। छह बटा निन्यानवे, इसका जो मतलब है ना, इसको ध्यान से देख लेना आप। इसको आपको पता है कि निन्यानवे है बट्टे में, तो इसका मतलब दो अंकों पे बार आएगा, ये तो कंफर्म है। ऊपर दो अंक नहीं है, ऊपर कितना अंक है, एक, एक कोण छह, छह को हमें दो अंकों में व्यक्त करना है, तो आप सदैव इसे क्या लिखोगे, जीरो छह। अब छह ही है, अगर छह के आगे जीरो लगाते ना तो हो जाता साठ, तो ध्यान रखना। अब ये दो अंकों में बार लगाया तो जीरो छह और जीरो छह पे बार, ये लो, ये होता है व्यक्त करने का तरीका। सिंपली शॉर्ट में हम इसको व्यक्त करते हैं तब, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया छह पॉइंट जीरो छह के बाद ये हो जाएगा आंसर। पहले तो दोनों ऑप्शन सेम कर रखे थे, वो बाई मिस्टेक टाइप हो गया, तो आप इसको आसानी से कर सकते हो भाई, जहां तक मेरा मानना है। अगला देखें भाई, इसमें एक जोड़ और आपके सामने है जिसे आप कर सकते हो। सिंपली मैं मान के चलूं कि वैसा ही प्रश्न है, आप खुद भी इसका जवाब दे सकते हो और इसका जवाब दे, दे ही नहीं सकते, बिल्कुल सही भी करोगे भाई। जल्दी जवाब आना चाहिए भाई इसका। चलो देखो, प्रश्न है तेरह पॉइंट पांच दो और पांच दो पे बार प्लस सोलह पॉइंट एक आठ और एक आठ बार प्लस अठारह पॉइंट तीन छह और तीन छह बार। वैसे जब भी पेपर में हो तो दोबारा प्रश्न नोट करने की आवश्यकता नहीं होती। अभी तो मैंने लिखा है कि सिर्फ वो उधर ही है, अपने इधर लिख के आराम से हल करके समझ लें साथ में, ठीक है। अब एक बात तो आपके दिमाग में पहला पहला क्या आएगा कि पूर्ण पूर्ण संख्याएं पूरा पूरा हिस्सा है वो जोड़ देते हैं, तो इसमें पूरा हिस्सा कितना है, तेरह सोलह अठारह, ठीक है। ये पूरा पूरा हिस्सा है जिसको हम पहले ही क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं। तो इधर से जोड़ो चाहे इधर से, देखो तेरह और सोलह, तेरह और सोलह उनतीस, उनतीस और अठारह, तो उनतीस और अठारह ये हो गया फोर्टी सेवन पूरा पूरा, प्लस यहां पॉइंट पांच दो का बार यानी बावन बटा निन्यानवे, ये अठारह बटा निन्यानवे, ये छत्तीस बटा निन्यानवे। तो एक छोटी सी बात हो, सबके बट्टे में निन्यानवे सीधा भी जोड़ सकते हो, अगर सीधा नहीं जोड़ते हो तो पहले एक बार लिख लो कि ये बावन बटा निन्यानवे बच गया यहाँ पे, यहां बच गया अठारह बटे निन्यानवे और यहां बच गया छत्तीस बटा निन्यानवे। हो गया भाई। अब देखो सैंतालीस प्लस सबके बट्टे में निन्यानवे तो सीधा जुड़ जाएगा, बावन और अठारह सत्तर, सत्तर और छत्तीस तो एक सौ छह बटे निन्यानवे। अब वही चीज आ गई फिर से, देखो सैंतालीस प्लस एक बार पूरा पूरा भाग गया निन्यानवे का, निन्यानवे का निन्यानवे क्या बच गया सात, सात बटा निन्यानवे। ये जानबूझ के मैं ऐसे प्रश्न दे रहा हूं कि जिसमें ऊपर एक ही अंक है, क्यों? क्योंकि आप इस चीज को समझ जाओ। ऊपर मान लो सत्रह होता, सत्रह बटे निन्यानवे, तो आप सिंपली लिख देते सत्रह बटे निन्यानवे यानी पॉइंट एक सात के ऊपर बार। लेकिन यहां सात बटे निन्यानवे, सात बटे निन्यानवे तो सात को दो अंकों पे बार लिखना है, तो सात को लिखूंगे जीरो सात और दो अंकों बार तो जीरो सात के ऊपर बार, तो पॉइंट जीरो सात और जीरो सात पे बार, ये होगा हमारा आंसर भाई। तो अड़तालीस पॉइंट जीरो सात और जीरो सात पे बार, ये लो कर सकते हो भाई इसको आराम से, जहां तक मेरा मानना है। तो ये जो क्वेश्चन थे ये हमारे परिमेय के अंदर ही हिस्से में थे। परिमेय में दशमलव, दशमलव के अंदर अपन बात करें तो आवर्ती दशमलव में। अब एक बार फिर से अपन बात करें तो ये जो सारे जो प्रश्न आपके अभी तक देखे हैं ये सारे थे परिमेय संख्याओं तक, ठीक है। सबसे पहले अपने पास थी प्राकृत, प्राकृत के बाद पूर्ण, पूर्ण के बाद पूर्णांक, पूर्णांक के बाद परिमेय आई थी। अब परिमेय के बाद में हम बात करें अपरिमेय संख्याएं, यानी कि सबसे पहले परिमेय में हमने क्या पढ़ा था कि वे संख्याएं जिन्हें हम p अपॉन क्यू के रूप में व्यक्त कर सकें, यानी p बटा q के रूप में लिख सकें। और उसके साथ एक कंडीशन और थी कि p और q दोनों क्या हो, पूर्णांक तथा q क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। वो क्या थी, परिमेय संख्याएं थी। अब क्या कहेंगे कि वे संख्याएं जिन्हें हम p बटा q के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते, P बटा Q के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते जहां P और Q क्या हो, पूर्णांक हो। यानी P बटा Q के रूप में व्यक्त कर पा रहे थे तब तो परिमेय थी, अब व्यक्त नहीं कर पाए और व्यक्त नहीं कर पाएंगे तो क्या कहलाएंगी, अपरिमेय संख्याएं। और एक परिभाषा और भी कह सकते हो कि वे संख्याएं जिनका मान हमें लगभग में लेना पड़े, यानी निश्चित मान हमारे पास ना हो, तो वो कहलाएंगी अपरिमेय संख्या। अब आप सोचोगे कि दिमाग में आएगा सर ये निश्चित मान नहीं हो, ऐसी कौन सी संख्याएं आ गई। तो एक बात बताओ छोटी सी, जैसे मैं कहूं कि अंडर रूट दो है, आपके पास निश्चित मान है क्या? तो आप कहोगे नहीं, ये तो लगभग एक पॉइंट चार एक चार ऐसे चलता जाएगा आगे, लगभग में है ना, अप्रोक्सीमेट है, यानी ये क्या है, अपरिमेय है। इसको अगर आप p बटा क्यू के रूप में सोचो, आप कहोगे सर इसको p बटा क्यू यानी बट्टे में एक लगा देंगे, अगर इसके बट्टे में एक लगा देते हो तो p अपॉन क्यू तो हो गया, लेकिन क्या p और q पूर्णांक हैं क्या? नहीं, p पूर्णांक नहीं है, अतः ये क्या नहीं है, परिमेय नहीं है, परिमेय नहीं है, ये क्या है, अपरिमेय। तो हम क्या कहेंगे, दो चीजें कही। दूसरी परिभाषा इन पे ज्यादा सटीक बैठती है, ज्यादा याद रहती है कि जिनका मान लगभग में मिल जाए वो क्या है, अपरिमेय संख्या है। जैसे रूट दो, रूट तीन, रूट पांच, रूट चार का मान होता है भाई रूट छह, ऐसे, ठीक है। इसके बाद हम बात करें पाई, पाई का मान क्या होता है, तो आपके दिमाग में आएगा लगभग बाईस बटा सात, बाईस बटा सात एग्जैक्ट नहीं होता, लगभग बाईस बटा सात या लगभग तीन पॉइंट एक चार, तो ये लगभग में है, ये भी क्या है, अपरिमेय संख्या। भाई ध्यान रखना बाईस बटा सात परिमेय थी, तीन पॉइंट एक चार भी परिमेय थी, जबकि पाई क्या है, अपरिमेय है, ठीक है। तो ये अपरिमेय संख्या के बारे में इसमें ज्यादा कुछ नहीं सोचना, तो इसकी परिभाषा एक बार वापस देख लो, जैसे यहाँ पे टाइप भी हो चुकी है कि वे संख्याएं जिन्हें हम p बटा q के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते, जहां p और q पूर्णांक हो तब q not equal to zero हो, अपरिमेय संख्याएं कहलाती हैं। अपने दिमाग में, अपने मन से, यहाँ पे मन से तो कैसे पेन से लिखोगे भाई, एक परिभाषा और लिख सकते हो साइड में यहाँ पे कि वे संख्याएं जिनके मान लगभग में प्राप्त हों क्या कहलाएंगी, अपरिमेय संख्याएं। इसमें आपके पास एग्जांपल जैसे पाई, रूट दो, रूट तीन, रूट पांच, ये कौन सा दशमलव है, अगर आपके दिमाग में आए तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए अनावर्ती अशांत दशमलव, वो भी तो अपरिमेय होता है। तो ये देखो किसका एग्जांपल है, अनावर्ती अशांत एक पॉइंट सात तीन दो आठ पांच चार, आगे पता ही नहीं क्या चल रहा है, डॉट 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 डॉट, ठीक है। तो अनावर्ती अशांत दशमलव, ये तीन चीजें यहाँ पे आपने देखी। अंडर रूट में वे संख्याएं जिनका मान निश्चित नहीं है, पाई वगैरह जिनके मान भी आपके लगभग में है। दशमलव में अनावर्ती अशांत दशमलव, ये कौन सा दशमलव है, अनावर्ती अशांत दशमलव, इसके बारे में पहले भी कह चुके हैं, ये अपरिमेय है भाई, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, अपरिमेय संख्या है। अब एक जो डायग्राम हम यहाँ पे सीखते हैं जो ज्यादातर जगह देखने को मिलता है आपको, कि सबसे पहले अपन शुरू से बात करेंगे, सबसे पहले कौन सी संख्या थी, तो आपके दिमाग में आएगा सबसे पहले थी प्राकृत संख्याएं। कौन सी थी, प्राकृत। कहां से शुरू हुई, एक से, कहां तक गई, अनंत तक। चलो ठीक है, उसमें हमने जीरो को शामिल किया, किसको शामिल किया, जीरो को, शून्य को शामिल किया, ये तो थी, शून्य शामिल करते ही क्या हो गई, पूर्ण, ठीक है। अब पूर्ण भी है, पूर्ण के अंदर मैं बात करूं कि पूर्ण में भी धनात्मक और ऋणात्मक लगाया तो लगाते ही वो क्या बन गई, पूर्णांक। तो एक प्रकार से जीरो और धनात्मक तो है ही है, ऋणात्मक और शामिल कर दें इनमें तो वो क्या हो गई, पूर्णांक।
चलो ठीक है, पूर्णांक। अब हम बात करें पूर्णांक को भी पी बटा क्यू के रूप में व्यक्त कर दिया तो क्या कहलाई परिमेय। अब आप कहोगे पूर्णांक तक तो थी थी, इसमें नहीं क्या आई तो भिन्न और कुछ दशमलव, तो भिन्न और कुछ दशमलव और शामिल किए तो वो क्या हो गई, परिमेय संख्याएँ। ठीक है, जिन्हें हम पी बटा क्यू के रूप में नहीं में व्यक्त कर सके वो क्या थी, अपरिमेय। चलो ठीक है, अब आगे और आएँगी, वो आएँगी कि वास्तविक संख्याएँ, परिमेय और अपरिमेय का सम्मिलित रूप, यानी इन सबको मिला दें ये, तो ये क्या कहलाएँगी, वास्तविक संख्याएँ, रियल नंबर। ठीक है, जो बच गई वो क्या, कैसी बचेंगी, काल्पनिक संख्याएँ। अब कुछ के दिमाग में आएगा सर समिश्र संख्याएँ भी तो होती हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर, वो आपके सिलेबस में नहीं है, आपके काम भी नहीं आनी है। ठीक है, वो अगर कोई 1st Grade सब्जेक्ट की तैयारी कर रहा है तो उसके काम आएंगी, 2nd Grade में है सब्जेक्ट मैथ तो काम आती है, अपने सिलेबस में वो नहीं होती है। ठीक है, अब बात करें यहाँ पे, यहाँ पे ये डायग्राम क्या काम आएगा, तो डायग्राम तब काम आता है जब कभी कोई क्वेश्चन दे दे कि निम्न में से असत्य कथन छाटिए या सत्य कथन नहीं है या सत्य कथन है, इस प्रकार से जब भी कोई बोले तो यहाँ पे कथन कैसे आ सकता है। वो कहे कि सभी प्राकृत संख्याएं पूर्ण होती हैं, तो आप सोचोगे सभी प्राकृत तो पूर्ण होती हैं भाई, 1 2 3 4 5 सारी ही क्या है, पूर्ण भी है और क्या है प्राकृत। और वैसे भी देखोगे तो प्राकृत पूर्ण के अंदर ही है ना, ठीक है। लेकिन अगर वो कहे कि सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृत होती हैं तो अंदर जा रहा है, अंदर नहीं जाएंगे, बाहर आ सकते हैं, अंदर नहीं जा सकते। कि सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृत होती हैं, सभी पूर्ण प्राकृत नहीं हो सकती, कौन नहीं होता, जीरो नहीं होता। ऐसे ही मैं कहूं कि सभी प्राकृत संख्याएं परिमेय होती हैं, तो सभी प्राकृत परिमेय होती हैं। आपको कहा जाए कि सभी परिमेय प्राकृत होती हैं, सभी परिमेय वो प्राकृत ना, ये तो अंदर है, अंदर नहीं जा सकते, बाहर आ सकते हैं बस। ठीक है, तो सभी परिमेय प्राकृत नहीं हो सकती। ऐसे ही मैं कहूं कि सभी पूर्णांक वास्तविक संख्याएं होती हैं, तो हाँ सभी पूर्णांक वास्तविक हैं, लेकिन सभी वास्तविक संख्याएं पूर्णांक नहीं होती। ठीक है, तो ये इस प्रकार से इस पे कथन पूछा जा सकता है डायग्राम के अंदर। तो डायग्राम ये भी आप बना सकते हो, आप चाहो तो अपने तरीके से, वरना आपको ये डायग्राम जैसे एक ये बना रखा है कि सबसे पहले नेचुरल नंबर थे, नेचुरल नंबर में जीरो शामिल किया, होल नंबर हो गए, उसमें प्लस माइनस लगाया तो हमने क्या कहा, इंटीजर हो गए, और प्लस माइनस के बाद में उन्हें भिन्न के रूप में और दशमलव में देखा तो क्या आया, रेशनल नंबर परिमेय संख्या हो गई, और कुछ जिन्हें व्यक्त नहीं कर पाए वो इरेशनल नंबर अपरिमेय संख्याएं, इनका सम्मिलित रूप ही क्या कहलाया, वास्तविक संख्या यानी रियल नंबर कहलाए, और जो बच जाएंगे वो क्या कहलाएंगे, काल्पनिक संख्या। अभी वास्तविक और काल्पनिक के बारे में थोड़ा बहुत अभी हम देखने वाले हैं आगे परिभाषा के रूप में। तो जैसे यहां हम बात करें कि वास्तविक संख्याएँ, वास्तविक संख्याओं के आपके सामने दो परिभाषाएँ लिखी हुई हैं। दो परिभाषाओं में पहली परिभाषा हम बात करें कि परिमेय व अपरिमेय संख्याएँ जो आपने पढ़ी हैं उनको अलग-अलग न लिख के एक साथ लिख दी जाए तो हम क्या कहलाएँगे, वास्तविक संख्याएँ। वापस सुन लेना, क्या कहेंगे कि जैसे परिमेय और अपरिमेय अलग-अलग लिखी थी, हमने एक साथ लिख दी कि एक एग्जाम्पल परिमेय का भी और अपरिमेय। परिमेय और अपरिमेय का सम्मिलित रूप जो है वो क्या कहलाया, वास्तविक संख्याएँ। या दूसरी परिभाषा सुनना कि वे संख्याएँ जिनका वर्ग करने पर, यानी जिनका स्क्वायर करें, वर्ग करने पर धनात्मक संख्या प्राप्त हो तो वास्तविक संख्याएँ कहलाती हैं। वापस सुनना कि वे संख्याएँ जिनका वर्ग करने पर धनात्मक संख्या हो प्राप्त हो वास्तविक संख्याएँ कहलाती है। आपके दिमाग में आएगा सर अभी तक जो भी पढ़ी है ना किसी का भी स्क्वायर करेंगे तो वो तो प्लस का ही आएगा, तो हम ये भी तो कह रहे हैं कि अभी तक जो पढ़ी है चाहे वो परिमेय हो चाहे अपरिमेय, सारी को मिला के ही क्या बन रहा है वास्तविक। तो दोनों परिभाषाएँ वैसे सेम ही है, लेकिन दोनों तरीके से दिमाग में होनी चाहिए कि वे संख्याएँ जिनका वर्ग करने पर धनात्मक संख्या प्राप्त हो वास्तविक संख्याएँ कहलाएँगी। या फिर हम क्या कहेंगे, परिमेय व अपरिमेय संख्याओं का सम्मिलित रूप जो है वो क्या कहलाएगा, वास्तविक। यहाँ इसका खुद का कोई एग्जाम्पल लिखने की आवश्यकता नहीं है, हम सीधे जैसे परिमेय अपरिमेय जो भी है सारे एग्जाम्पल वास्तविक संख्याओं के ही हैं। अब बात करेंगे काल्पनिक संख्याएँ, ये तो रियल नंबर थे, इमेजिनरी नंबर। अब बात करें काल्पनिक संख्याएँ, तो हम यही परिभाषा चेंज कर देते हैं कि वे संख्याएँ जिनका वर्ग करने पर धनात्मक प्राप्त हो रहा तब तक वास्तविक थी, लेकिन अगर ऋणात्मक प्राप्त होगा तो क्या कहलाएँगी, काल्पनिक। तो वे संख्याएँ जिनका वर्ग करने पर ऋणात्मक संख्या प्राप्त हो तो वो संख्या क्या कहलाएँगी, काल्पनिक संख्याएँ कहलाएँगी। तो वापस सुन लेना कि वे संख्याएँ जिनका वर्ग करने पर ऋणात्मक संख्या प्राप्त हो वे संख्याएँ क्या कहलाती हैं, काल्पनिक संख्याएँ कहलाती हैं। अब काल्पनिक है, इमेजिनरी नंबर है, ये लो परिभाषा कि वे संख्याएँ जिनका वर्ग करने पर ऋणात्मक संख्या प्राप्त हो काल्पनिक संख्याएँ कहलाती। अब एक बात बताओ, अभी तक आपने देखी वो सारी संख्याएँ क्या थी, वास्तविक। अब नई कौन सी आ गई भैया कि जिनका स्क्वायर करें फिर भी ऋणात्मक आए, तो वो होती है अंडर रूट के अंदर माइनस आ जाए तब। अब अंडर रूट में माइनस आ जाए तब क्यों, क्योंकि स्क्वायर करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ क्या हटेगा, अंडर रूट। तो अंडर रूट के अंदर का सामान ऐसा कैसा बच जाएगा। तो वर्गमूल के अंदर अगर ऋणात्मक संख्या आ जाती है ना, वही किसको बताती है, काल्पनिक को। जैसे मैं कहूं अंडर रूट में माइनस का कुछ भी, जैसे यहां है माइनस एक दो तीन चार पांच, कोई सी कोई भी हो, आपने कहा एक्स है, अभी हमने कोई एक्स कोई संख्या नहीं बताई, सिंपली हम बात करें, अगर इसका वर्ग करूं, एक संख्या है, स्क्वायर किया, स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट हट गया, क्या बचा, माइनस एक्स। तो आपके दिमाग में यही आना चाहिए कि वर्गमूल के अंदर अगर माइनस की संख्या है ना तो वो क्या है? काल्पनिक। क्यों? क्योंकि स्क्वायर करने पे सिर्फ क्या हटेगा? अंडर रूट हटेगा, ना कि माइनस। तो यहां देखो कि अंडर रूट में माइनस आ गया तो वो क्या है? काल्पनिक, इमेजिनरी नंबर। चलो भाई, ये जो थी ये थी हमारी एक एक, जैसे हमने क्या कहा था कि भाई स्टेप बाय स्टेप जैसे संख्या आती जाएंगी उनके नाम देते जाएंगे वो संख्या। तो वापस सुनना यहां तक की बात कि सबसे पहले हमने बात की कि एक एक जैसे जैसे संख्याएं आती है उनके नाम देते गए, नाम देते गए, तो वो संख्याएं हमने लिखी सबसे पहले प्राकृत, प्राकृत के बाद पूर्ण, पूर्ण के बाद पूर्णांक, फिर परिमेय, अपरिमेय, वास्तविक और काल्पनिक। अब बात करते हैं गुणों के आधार पर। गुणों के आधार पर कैसे? जैसे एक बात बताओ, सम विषम, दो का भाग पूरा पूरा जा रहा था सम, नहीं जा रहा तो विषम। भाज्य अभाज्य सह अभाज्य, अभाज्य यानी किसी और का स्वयं और एक के अलावा किसी और का भाग ही नहीं जाता अभाज्य, अगर स्वयं और एक के अलावा किसी और का भाग जाता है भाज्य। तो ये क्या है? गुण है। तो गुणों के आधार पे, अब गुणों के आधार पे संख्याएं हम बात करेंगे मुख्यतः। गुणों के आधार पर संख्याएं। अब इसमें मैं आपको सबसे पहले अभाज्य ही संख्या लिखाऊंगा भाई, फिर लिखेंगे भाज्य संख्या, फिर इनका एक आता है सह अभाज्य। इसके अंदर कुछ पॉइंट और आएंगे उनकी बात करें। ऐसे ही हम बात करें तो सम गुणों के आधार पे ही है, ऐसे ही हम बात करें तो विषम, ये भी गुणों के आधार पे, ठीक है। यहां सबसे जो इंपॉर्टेंट है ना वो है अपने पास अभाज्य संख्या। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? अभाज्य संख्याएं, ठीक है। तो सबसे पहले इसी को पढ़ेंगे, इसी के बारे में समझेंगे, इसके क्वेश्चन भी खूब सारे करेंगे। तो सबसे मेन जो हमारे पास है अभाज्य संख्या, और सबसे इंपॉर्टेंट भी है भाई, तो पहले इसी को करेंगे। इसमें देखो कुछ चीजें और भी आएंगी तो उनके ऊपर भी प्रश्न आता है। तो ऐसा कभी एग्जाम नहीं हुआ कि चाहे वो 2011 का हो, चाहे वो 2013 का, चाहे 15 का, चाहे 18 का, 18 में 3 हुआ तो किसी न किसी एक में तो इसका प्रश्न मिला ही मिला है, ठीक है। तो मैं कहूंगा कि यहां से सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये बन जाता है। इसके दो हिस्से और निकल जाते हैं इसी के, अभाज्य गुणनखंड।
दो बार प्रश्न पूछा जा चुका है यहीं से, तो एक बार से एक प्रकार से यही है, ठीक है। तो यहां आपको सबसे ज्यादा फोकस करना था, पहले किस पे करना था? परिमेय संख्या पे। दूसरे नंबर पे जो फोकस करने वाली चीज है वो क्या है? अभाज्य संख्याएं। चलो अब बात करें अभाज्य संख्याओं की। अभाज्य संख्याएं प्राइम नंबर, प्राइम नंबर की हम बात करें तो पहली चीज इसके दो परिभाषाएं आपके दिमाग में होनी चाहिए। पहली परिभाषा जो आप गाइडों में पढ़ते हो, अदर जगह आप देखते हो, तो आप क्या पढ़ते हो कि वे संख्याएं जिनमें स्वयं व एक के अलावा किसी अन्य संख्या का पूरा पूरा भाग नहीं जाता हो, अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। क्या कहा कि वे संख्याएं जिनमें स्वयं और एक के अलावा अन्य किसी का भाग नहीं जाता तो अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। वैसे अब इस परिभाषा का मैं यहां पे आपको सामने लिख के बताऊं तो आप कहोगे कि ये तो गलत होगी। जैसे मैं कहूं एक है, अब आप एक बात बताओ, एक में स्वयं का भाग जाता है और एक इसके अलावा किसी का भाग जाता है क्या? तो आप कहोगे नहीं, किसी और का भाग नहीं जाता, तब तो ये आपके अनुसार अभाज्य होनी चाहिए, जबकि ये अभाज्य नहीं है, ये अभाज्य नहीं है, ना तो भाज्य है ना ही अभाज्य। फिर ऐसा क्यों? तो एक्चुअल जो परिभाषा है वो परिभाषा सुनना क्या है कि वे धनात्मक पूर्णांक, तो गुण सदैव आप ध्यान रखोगे कि धनात्मक में ही देखे जाएं। कोई भी जैसे संख्या है माइनस पांच है, आपसे कहे कि ये माइनस पांच भाज्य है या अभाज्य या सम या विषम, तो आप कहोगे ना भाज्य ना भाज्य ना सम ना विषम, ये सिर्फ और सिर्फ पूर्णांक है। क्यों? क्योंकि हम बात करें कि जब भी हम गुण देखेंगे तो सबसे पहली चीज धनात्मक पूर्णांक में ही देखेंगे, वरना नहीं देखेंगे। आपने जब भी देखा होगा सबसे छोटी सम संख्या तो आप कहोगे दो, आपने दो से छोटी तो माइनस दो भी होता है, कभी कहा क्या माइनस दो? नहीं कहा ना। ये चीज ध्यान रखना। तो आपको सबसे पहली चीज जब भी गुण देखे जाएंगे तो वो देखे जाएंगे धनात्मक पूर्णांक में। किसमें देखे जाएंगे? धनात्मक पूर्णांक में। तो पहली चीज हम बात करें कि अभाज्य संख्या की, वे धनात्मक पूर्णांक जिनके केवल दो गुणनखंड हों। देखो परिभाषा कि वे धनात्मक पूर्णांक जिनके केवल दो गुणनखंड हों अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं।
ठीक है, चलो अब देखते हैं। धनात्मक में मैं इधर लिखूं कि संख्या और यहां लिखूंगा उसका गुणनखंड, फिर आप समझना कि गुणनखंड क्या है। वैसे इसके बारे में और भी पढ़ेंगे अपन डिटेल से। एक, एक गुणनखंड का मतलब होता है उसमें जिस जिसका भाग जाता है वो संख्या। अब एक में किसका भाग जाता है? एक का ही जाता है। दो में एक का जाता है और दो का जाता है। तीन में एक का जाता है और तीन का जाता है। चार में एक का, दो का, चार का। ऐसे मैं कहूं पांच में तो आपने कहा एक का, पांच का। मैं कहूं छह में तो आपने कहा एक, दो, तीन और छह। अब हमने क्या कहा कि वे संख्याएं जिनके केवल दो गुणनखंड हैं वो तो अभाज्य हैं, और दो से ज्यादा हो जाएंगे वो भाज्य हो जाएंगे। आगे पढ़ेंगे भा-, भाज्य को भी। तो वे संख्याएं जिनके केवल दो गुणनखंड है ना, वो तो क्या है अभाज्य, और दो से ज्यादा है वो भाज्य। अब एक बात बताओ, एक ही गुणनखंड है तो न भाज्य व न अभाज्य, ये लो। इसके कितने गुण थे? एक और दो, दो हैं तो ये क्या है अभाज्य। इसके भी एक और दो तो ये क्या है अभाज्य। इसके तीन है तो ये क्या है भाज्य। इसके दो तो ये क्या है अभाज्य। और छह के एक दो तीन छह तो ये क्या है तीन चार है, चार है तो ये क्या है भाज्य। तो ये सिर्फ हमने परिभाषा समझने के लिए लिखा है कि एक्चुअल परिभाषा क्या है। एक्चुअल परिभाषा आप क्या कहोगे कि वे धनात्मक पूर्णांक जिनके केवल दो गुणनखंड हों क्या कहलाती हैं अभाज्य संख्या। और वो दूसरी परिभाषा जो गाइडों में वगैरह हम देखते हैं वो हमारे सिर्फ समझने के काम आती है। और समझने में इतना ध्यान रखना है कि वे संग, वे धनात्मक पूर्णांक जिनमें स्वयं वह एक के अलावा अन्य किसी का पूरा पूरा भाग नहीं जाता हो क्या कहलाती है अभाज्य। लेकिन उसके साथ याद रखोगे कि एक ना तो भाज्य है ना ही अभाज्य। ठीक है, अभी यहां हम बात करें कि अभाज्य संख्याओं में सबसे पहले दो, फिर तीन, शुरू की दस तो किसी भी कंडीशन में याद होनी चाहिए। सौ तक याद हो तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन दस ग्यारह तो याद होनी चाहिए। आप में कोई इसमें ये नहीं कि नहीं मैं याद नहीं और नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। नींद में भी कोई पूछे तो आप तुरंत कहो कि ये ये हैं भाई। जैसे मैं यहां बोल रहा हूं दो तीन पांच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस उनतीस। देखो जरा तीस तक की लिख दी हमने, दस होती है तीस तक। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस लिख दी ना। वैसे इसके बाद भी याद हो तो इकतीस आ जाती है। ठीक है, ऐसे चलते जाएंगे। सबसे पहली बात यहां हम बात करें कि दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या भैया, दो सबसे छोटी क्या है? अभाज्य संख्या है। चलो ठीक है, ये भी अच्छी बात है। तथा यह एक अकेली ऐसी संख्या है, ऐसी सम संख्या है भैया, सम संख्या है जो अभाज्य है। इसके अलावा कोई भी सम संख्या अभाज्य नहीं होगी भाई, ये ध्यान रखना। दो सबसे छोटी अभाज्य है तथा ये एक अकेली ऐसी सम संख्या जो अभाज्य, इसके अलावा कोई भी सम संख्या अभाज्य नहीं होगी। ओहो, बहुत ही अच्छी बात है भाई, ये ध्यान रखना। इसके बाद तीन सबसे छोटी विषम अभाज्य है भैया, तीन सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या है, ठीक है, यहां भी ठीक है। अब इसके बाद में पॉइंट लिखने के बजाय आगे लिख टाइप करवा रखे हैं, मैं एक एक करके वो पॉइंट ही सीधे निकाल देंगे अपन। तो यहां वापस एक बार दिमाग में देखना कि आपको शुरू की 10-11 अभाज्य संख्या याद होनी चाहिए। सबसे छोटे कौन है? दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद पांच, पांच के बाद सात, सात के बाद ग्यारह, ग्यारह के बाद तेरह, तेरह के बाद सत्रह, तेईस, उनतीस, ठीक है। तो ये आपको याद ही होनी चाहिए। और सबसे पहला पॉइंट की दो है वो सबसे छोटी अभाज्य संख्या है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या होने के साथ साथ ये एक अकेली ऐसी सम संख्या है जो अभाज्य है, इसके अलावा ऐसी कोई सम संख्या नहीं है जो अभाज्य हो, ये ध्यान रखना। इसके अलावा सारी अभाज्य संख्याएं कैसी हैं? विषम। तीन, अगर आपसे कहा जाए कि सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या तो कौन है? तीन। अब देखो यहां इसके पॉइंट है, मैंने आगे परिभाषा और पॉइंट आगे लिखे भी हैं, जैसे ये प्राइम नंबर, अभाज्य संख्याएं, वे धनात्मक पूर्णांक जिनके केवल दो गुणनखंड हो अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। आपसे सीधा सीधा पूछ लिया जाए प्रश्न में कि अभाज्य संख्याओं के कितने गुणनखंड होते हैं, तो कितने होते हैं? दो, बस। दूसरे जो हम याद करते हैं कि वे संख्याएं जिनमें स्वयं व एक के अलावा अन्य किसी का पूरा पूरा भाग नहीं जाता हो, अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। एग्जाम्पल मैंने कहा था याद होने चाहिए आपको ये दो तीन पांच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस उनतीस इकतीस डॉट डॉट चलता है। एक चीज ध्यान रखना, आपसे कई बार आगे चलेगा माध्य, एक प्रकार से माध्य क्या होता है? औसत होता है राशियों का योग बटा राशियों की संख्या, ठीक है। यहां मैं बात करूं कि वो आपसे कहे कि प्रारंभ प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का माध्य ज्ञात करो, तो प्रथम पांच जब आप जल्दबाजी में लिखते हो तो दो तीन पांच सात के बाद नौ लिख देते हो, ध्यान रखना नौ अभाज्य नहीं है, भाज्य है।
जल्दबाजी में जो लिखते हो गलती उसी में होती है, बाकी ज्यादा इसमें गलती नहीं होती। अब इसके कुछ पॉइंट जो आपने अभी देखे हैं कि एक न तो भाज्य है न ही भाज्य, इसका केवल एक ही गुणनखंड है, एक ना भाज्य है ना अभाज्य। क्यों? क्योंकि इसका केवल कितना गुण होता है, एक होता है। चलो ठीक है। अगला, दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या है तथा यह एक अकेली ऐसी अभाज्य संख्या है जो क्या है, सम है। दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या था, साथ में ऐसी सम संख्या है जो क्या है, अभाज्य। चलो ठीक है। तीन सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या। इसके बाद जो कुछ पॉइंट आपको याद रखने हैं वो देखो क्या है। इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि एक से पच्चीस तक, एक से पच्चीस तक, पच्चीस तक नौ अभाज्य संख्या है। पच्चीस तक कितनी अभाज्य संख्या? नौ। और एक से पचास तक है पंद्रह अभाज्य संख्या, एक से पिचहत्तर तक है इक्कीस अभाज्य संख्या, एक से सौ तक है पच्चीस अभाज्य संख्या। आपसे पूछा जा चुका है पहले प्रश्न है छोटा सा ही कि सौ तक कुल कितनी अभाज्य संख्या होती है, तो कितनी होती है? पच्चीस। अब देखो दो अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या, अब दो अंकों की सबसे छोटी संख्या तो होती है दस, लेकिन दो अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है ग्यारह। दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या तो होती है 97, 99 दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है, लेकिन दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या होती है सत्तानवे, 97। तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है 101। तो मैंने इनको भी आपको टाइप करा दिया है भाई, ये एक भी जैसे रीट के एग्जाम में पूछ लिया था सिंपल, आपको ये भी सिंपल ही पूछा हुआ एक से सौ तक कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं, तो आप कह सकते हो पच्चीस होती हैं तुरंत, भाई ये बड़ा प्रश्न थोड़ी है। ऐसे ही रीट में पूछ लिया कि दो अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी अभाज्य संख्या का अंतर, सबसे बड़ी होती है सत्तानवे, सबसे छोटी होती है ग्यारह, अंतर सत्तानवे में से ग्यारह गए छियासी। लेकिन ये तब होगा ना जब ये पता होगा, याद होंगे हमें। तो इनको भी आपको याद रखना, इन पॉइंट्स को भी आपको याद रखना, एक एक पॉइंट आपके दिमाग में होना चाहिए कि एक से पच्चीस तक अभाज्य संख्या होती है नौ, एक से पचास तक अभाज्य संख्या होती है पंद्रह, एक से पिचहत्तर तक अभाज्य संख्या होती है इक्कीस, एक से सौ तक अभाज्य संख्या होती है पच्चीस। चलो ठीक है। इसके बाद में दो अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या ग्यारह, दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या है वह सत्तानवे। चलो ठीक है, दो अंकों खत्म। ऐसे तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या एक सौ एक, तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? एक सौ एक। तीन अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या नौ सौ सत्तानवे। सत्तानवे तो याद वापस देख लो, दो अंकों की सबसे छोटी अभाज्य ग्यारह, दो अंकों की सबसे बड़ी सत्तानवे, तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य एक सौ एक, तीन अंकों की सबसे बड़ी नौ सौ सत्तानवे। ये भी याद ही होने चाहिए, याद ही करने पड़ेंगे, ऐसा नहीं कि आप बिना याद किए काम चल जाए, याद करने ही पड़ेंगे, पीछे पूछ चुका है सीधे सीधे। चलो ठीक है, अब बात करेंगे तो याद करने वाली आई। जैसे आपसे कहा जाए, जैसे कथन के रूप में एक प्रश्न दिया गया छोटे छोटे प्रश्न जैसे सिंपली पूछ ले कि निम्न में से कौन सा कथन सही है? एक अभाज्य संख्या नहीं है, बात तो यही क्या है, सत्य है। एक अभाज्य संख्या नहीं है भाई, बात सही है। एक अभाज्य संख्या है, असत्य बात है। लिखते जाओ सामने कि ये सत्य ये असत्य। क्या कह रहा है? एक संयुक्त संख्या है। संयुक्त संख्या का मतलब होता है भाज्य से। एक भाज्य संख्या है क्या? तो आप कहोगे नहीं ना, तो ये भी क्या है? असत्य। दो अभाज्य संख्या नहीं है, ये बात भी असत्य है, क्योंकि दो तो अभाज्य संख्या ही है। तो सत्य क्या है? ए। और यही पूछा है कौन सा कथन सही है, तो ए सही है। ये लो भी। इन प्रश्नों को जब भी ऐसे छोटे छोटे प्रश्न होते हैं उनको ध्यान से पढ़ोगे, क्योंकि ये छोटे प्रश्न दिखने में जितने छोटे होते हैं उतने ही ज्यादा गलती कराते हैं भाई। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो क्या कह रहा है, 25 से कम अभाज्य संख्याएं कितनी है? 25 से कम अभाज्य संख्याएं कितनी है? तो 25 तक कितनी होती है? 9 होती है भाई। कितनी होती है? 9। तो ये रहा 9। ठीक है, अगला देखो भाई, छोटे छोटे प्रश्न है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या, अब सबसे छोटी 0 1 2 3, तो आपको ध्यान है सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है? 2। अगर वहां आएंगे कहता है कि सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या तब हो जाती 3, सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या तब 2, सबसे छोटी अभाज्य संख्या बोल रहा है तो भी कितनी है? 2। तो आपका आंसर रहेगा 2। ये लो। अगला, अभाज्य संख्या होती है। अब देखो क्या कह रहा है, एक सम संख्या होती है, एक विषम संख्या होती है, एक संयुक्त संख्या होती है, इनमें से कोई नहीं, तो डी आंसर। अब ये आप सोचोगे कि सर डी ही क्यों दिया, सम संख्या होती है कि नहीं होती? होती है भी अभाज्य। आप कहोगे सर दो सम भी तो होती है अभाज्य। देखो यहां सम अलग गुण है, विषम अलग गुण है, संयुक्त यानी यौगिक यानी भाज्य वो अलग गुण है। और बात करें अभाज्य संख्या, अभाज्य एक अलग गुण है। ठीक है, हम ये कह दें कि अभाज्य संख्या एक सम संख्या होती है, तो इसका मतलब जितनी अभाज्य वो सारी क्या है? सम है। तो ये तो क्या है? गलत है। सारी तो सम थोड़ी होती है, एक ही तो होता है। अगर वो कहे अभाज्य संख्या एक विषम संख्या होती है, इसका मतलब सारी अभाज्य क्या है? विषम है, तो ये भी क्या है? गलत। वो कह रहा है अभाज्य संख्या संयुक्त संख्या, यानी अभाज्य संख्या भाज्य होती है। ना ना, ये तो बात ही अलग है, ये तो भाज्य ही है, भाज्य तो बिल्कुल उल्टा है एक दूसरे के। तो क्या कहेंगे? उपरोक्त इनमें से कोई नहीं। अभाज्य संख्या होती है इनमें से कोई नहीं। अभाज्य संख्या अपने आप में अलग होती है, अभाज्य अलग है कि जिनमें स्वयं और एक के केवल दो गुणनखंड है वो होती है अभाज्य। अभाज्य अलग ही होती है जिनकी केवल दो गुणनखंड होती है वो क्या कहलाती है? अभाज्य। तो ध्यान रखना भाई, एक ऐसा क्वेश्चन जब दिया जाता है तो। अगला देखो भाई यहाँ पे क्वेश्चन, अब देखो ये क्या कह रहा है कि प्रथम पांच घन रूढ़ संख्याओं का योग है। देखो ये एक तो यहां पे थोड़ा सा ये धन है भाई, धनात्मक, ये लो इसको हटाई दो चाहे, ये टाइपिंग थोड़ी सी मिस्टेक हो गई यहाँ पे। धन रूढ़ बोल जाता है कि धनात्मक रूढ़, रूढ़ यानी अभाज्य संख्याएं, रूढ़ हिंदी में बोलते हैं रूढ़ संख्याएं अभाज्य संख्याओं को। रूढ़ का मतलब रूठी हुई संख्याएं यानी अभाज्य संख्याएं जिनमें किसी और का भाग नहीं जाता, ऐसे याद रख सकते हो। वो क्या कह रहा है कि प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का योग है। अभाज्य संख्या कौन कौन सी है? प्रथम पांच, दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद पांच, पांच के बाद सात, सात के बाद ग्यारह, एक दो तीन चार पांच हो गई ना योग। अब देखो अगर नौ लिख देते तो भी कहीं ना कहीं आपको कई बार ऑप्शन में मिल जाता है। तो दो और तीन पांच, पांच और पांच दस, दस और सात सत्रह, सत्रह और ग्यारह अट्ठाईस। ये लो भाई धन रूढ़ संख्याएं ध्यान रखना अभाज्य को ही कहता है, अभाज्य संख्याओं की ही बात वो करता है। और देखते हैं भाई यहाँ पे इसका प्रश्न, जैसे यहाँ ये प्रश्न आपका बहुत ही अच्छा प्रश्न है भाई, इसको आप ध्यान से देखोगे, इस प्रश्न को आप एक बार खुद भी करके देखो, फिर मैं आपको इस प्रश्न को बताता हूं भाई। देखो क्या कह रहा है कि सभी अभाज्य संख्याओं का योग x है, जो जितनी भी अभाज्य संख्या उनका योग क्या है x है, तथा सभी विषम अभाज्य संख्याओं का योग क्या है y है, सभी विषम अभाज्य संख्याओं का योग क्या है y। तो x माइनस वाई का मान क्या होगा? अब वैसे तो इस पर्सन को देखते ही आपका आंसर आ जाना चाहिए, लेकिन फिर भी कुछ एक का आंसर नहीं आएगा, कुछ का आंसर आएगा। मैं मान के चलूं कि 20% का ही आंसर आ पाता है देखते ही, बाकी का नहीं आता। ऑफलाइन क्लास में जब देखते हैं स्टूडेंट को तब ये पता लग जाता है कि सिर्फ 20%, 100 में से 20 ही इसका सही आंसर देते हैं। और जबकि पर्सन कोई बड़ी बात नहीं है, बस दिमाग का हवा होता है कि गणित है गणित है गणित है, काफी टाइम हो गया पड़े हुए ऐसा, और इसमें कुछ भी इतनी कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहां देखो क्या कह रहा है कि सभी अभाज्य संख्याओं का योग x है तथा सभी विषम अभाज्य संख्याओं का योग क्या है y है, तो x माइनस वाई का मान ज्ञात करो। अब एक बात बताओ, सभी x का मतलब क्या है सभी, और y क्या है विषम। अगर सभी में से विषम घटा देंगे, x का मतलब सभी का योग है और y क्या है विषम, अगर सभी में से विषम घटा देंगे तो क्या बचेगी सम, और सम अभाज्य संख्या कौन सी है तो दो, बस आंसर आ गया दो बचेगा। X माइनस वाई, x क्या था सभी अभाज्य संख्याएं और y क्या विषम अभाज्य संख्या है, तो सभी अभाज्य संख्याओं में से अगर विषम अभाज्य संख्या घटा देंगे तो सम अभाज्य संख्या बचेंगी, और सम अभाज्य संख्या कौन सी है दो। तो एक बार देखो मैं जैसा लिखा है वैसे देखता हूं, x माइनस वाई, तो मैं आपसे कहूं x क्या है सभी अभाज्य संख्या, माइनस वाई क्या विषम भाज्य संख्या, विषम भाज्य। अगर सभी में से विषम घटा देंगे तो क्या बचेंगे? सम अभाज्य संख्याएँ। अब समभाज्य कौन सी है? तो दो। समभाज्य में से एक ही होती है, दो बस। ये लो, कुछ भी नहीं करना पड़ा, आंसर पे टिक करना है बस, दो, ये लो, ठीक है। चलो इसको भी अगर आप ये समझ नहीं पाते हो तो भी आपके पास एक और रास्ता है, एक और तरीका हमारे पास है यहाँ पे इसी प्रश्न को हल करने का। क्या कहा है कि सभी अभाज्य संख्याओं का योग x है, तो x बराबर मैं क्या कह सकता हूं? सभी का योग तो लिखते जाओ, दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह, ऐसे लिखते जाएंगे भाई, लिखे क्या तो बहुत आगे तो ठीक है। X माइनस वाई, वाई क्या है वो देखो, y है विषम भाज्य संख्याओं का योग y है। विषम भाज्य संख्या, विषम में कौन नहीं आएगा? दो ही तो नहीं आएगा, बाकी तो सारी विषम है। तो हमने कहा कि दो को छोड़ के सारी, यानी तीन प्लस पांच प्लस सात प्लस ग्यारह, ऐसे ये भी चलती जाएंगी भैया तो अंत तक। अब एक बात बताओ, x माइनस वाई चाहिए ना, x में से y घटाना, घटाएंगे तो नीचे के निशान चेंज, ऐसे चलते जाएंगे। अब देखो तीन से तीन गया, प्लस का है ये माइनस का, ये प्लस ये माइनस, सात से सात, ग्यारह से, ये तो सारे कट जाएंगे आगे तो। तो इधर क्या बचा, x माइनस वाई बराबर में सिर्फ क्या बचेगा, दो। तो ये लो, अब तो बात समझ में आ गई होगी जहां तक मेरा मानना है। तो x माइनस वाई कितना है, दो है भाई यहाँ पे। इस प्रकार से हम बात करें तो ये हमारी अभाज्य संख्या थी, और अभाज्य संख्या में काफी सारी चीजें और आती हैं, अभाज्य गुणनखंड, गुणनखंड, वो सारे हम आगे करेंगे। और अभाज्य के भाज्य, सहअभाज्य, ये सारी क-, क-, जो क्वेश्चन है, सारी संख्याएं, इनके बारे में हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।